नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. एक तरफ तेजस्वी यादव को अभी सीएम जो है वो bihar का बनना है और इसके लिए वो लगातार काम कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं और जनता के मुद्दे उठा रहे हैं। तो दूसरी तरफ Jitan Ram Manjhi के बेटे को भी अब सीएम बनना है। मौजूदा वक्त में वो bihar सरकार के मंत्री हैं और आज खुले तौर पर उन्होंने अपनी हसरतों का ऐलान भी कर दिया कि वो क्या चाहते हैं आने वाले वक्त में बनना। दरअसल आपको बता दें कि हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और bihar सरकार के मंत्री डॉक्टर Santosh Kumar सुमन की अध्यक्षता में हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज किशनगंज में हुई। इस बैठक में Santosh Kumar सुमन ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा, अगले 15 सालों में हमें अपने बलबूते bihar में सरकार बनाना है। साथ ही उन्होंने कहा, पार्टी के राष्ट्रीय संरक्षक और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi के निर्देश और मार्गदर्शन में पार्टी काम करेगी। आगे डॉक्टर Santosh Kumar सुमन कहते हैं, इससे पहले हम पार्टी की राष्ट्रीय परिषद की बैठक bihar के सुदूर इलाके बगहा में आयोजित की गई थी। आज की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की ऐतिहासिक बैठक जो किशनगंज में बुलाई गई है, इस बैठक को लेकर यहाँ के लोगों के बीच एक उत्साह का माहौल बना है। लोग चाहते हैं कि यहाँ हम पार्टी का संगठन का विस्तार हो, मजबूती और लोगों को जोड़ने के लिए पूरे bihar के लिए हम यात्रा पर निकलेंगे। उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा कि लोगों की समस्याओं का निदान कर ही संगठन को मजबूत किया जा सकता है। इसके लिए हम पार्टी के कार्यकर्ताओं को और मेहनत करने की ज़रूरत है। हमारे कार्यकर्ता मेहनती और ईमानदार हैं, वह मेहनत करें तो निश्चित ही आने वाले 15 सालों के अंदर bihar में हम अपनी बलबूते बहुमत वाली सरकार बना लेंगे। उन्होंने कहा, संगठन में पद को लेकर काम नहीं करने वालों को चिन्हित किया जा रहा है। जो काम नहीं करेंगे उनके जगह नए लोगों को पदाधिकारी बनाकर पार्टी की सेवा का मौका दिया जाएगा। आगे Jitan Ram Manjhi के बेटे कहते हैं कि लोग जुड़ने के लिए तैयार हैं। हमारी पार्टी की नीतियों और सिद्धांतों के कारण आए दिन नए-नए लोग पार्टी से जुड़ रहे हैं। तो कुल मिलाकर एक लंबा भाषण Jitan Ram Manjhi के बेटे का होता है किशनगंज में। लेकिन जो सबसे अहम इस भाषण का सबसे अहम मजमून ये रहा कि Jitan Ram Manjhi के बेटे डॉक्टर सुमन कहते हैं, डॉक्टर Santosh Kumar सुमन, कि 15 सालों में हम अपने बलबूते bihar में सरकार बनाएंगे। ये बड़ी बात है क्योंकि अब मौजूदा वक्त में हम पार्टी जो है वो bihar एनडीए का हिस्सा है और ये अपने कार्यकर्ताओं से संबोधित करते हुए Jitan Ram Manjhi के बेटे कहते हैं किशनगंज में कि आने वाले 15 सालों में अपने बलबूते पर वो bihar में सरकार बनाएंगे, यानी कि हम पार्टी एक तरह से कह सकते हैं कि पूर्ण रूप से सत्ता में आ जाएगी। हम पार्टी का विस्तारीकरण इस रूप में हो जाएगा कि bihar में आने वाले 15 साल में खुद अपने हम पार्टी की सरकार बन जाएगी, उसमें नहीं आरजेडी होगी, ना ही जेडीयू होगी उस वक्त और ना बीजेपी होगी। तो इसका मजमून यह है कि सीएम Jitan Ram Manjhi के बेटे होंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि अब वो bihar के यात्रा पर निकलेंगे, लोगों से कनेक्ट करेंगे, लोगों को पार्टी और संगठन से जोड़ेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो को हम यहीं पर एंड कर रहे हैं।